तो ट्रेडिंग की दुनिया में scalping strategy बहुत सारे लोगों की फेवरेट स्ट्रैटेजी होती है। scalping और स्विंग ट्रेडिंग में एक सबसे बड़ा डिफरेंस ये होता है कि स्विंग ट्रेडिंग में आप दो से तीन दिन तक अपनी पोजीशन होल्ड करने के लिए रेडी होते हैं, बट scalping में आपको फटाफट एंट्री लेनी है और फटाफट अपने प्रॉफिट्स बुक करके उस ट्रेड में से निकलना है। तो इस video में मैं आपसे शेयर करूंगा एक absolutely hundred percent free trading indicator जिससे कि आप सक्सेसफुली scalping कर सकते हैं bank nifty में। तो इस video को एंड तक ज़रूर देखना, जिससे कि मैं आपको अपने एडजस्टमेंट्स उस ट्रेड के बता पाऊँ, आप कब एंट्री लेनी है, आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए और आपके टारगेट्स लेवल क्या होना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, bank nifty scalping के लिए अगर आपको ये free indicator यूज़ करना है तो सिंपली आपको ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पे जाना है। तो वेबसाइट का नाम मेंशन है स्क्रीन पे, आपको ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पे जाना है, आपको इस यहाँ पे क्लिक करना है प्रोडक्ट पे और आप चार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका चार्ट ओपन हो जाएगा। ये एब्सोल्युटली फ्री है, इसमें सिर्फ आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है। और ट्रेडिंग व्यू चार्टिंग के लिए बहुत ही अच्छी वेबसाइट बहुत सालों से है। तो आप अगर चार्ट ओपन करेंगे तो आपके सामने चार्ट खुल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने bank nifty का चार्ट ओपन किया हुआ है। तो सिंपली आपको पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे जाना है, ठीक है, और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है इंडिकेटर्स पे। इंडिकेटर्स पे क्लिक करके आप सर्च पे जाएंगे और आपको सर्च पे सिर्फ टाइप करना है मोहो बैंड्स। तो ये एक free indicator है, एक बहुत ही अच्छा indicator है। आप इसके बारे में देखोगे तो जिसने भी इसको क्रिएट किया है, ये जब आप indicator यूज़ करेंगे तो आपके सामने यहाँ बाय और सेल सिग्नल्स दोनों आपके स्क्रीन पे प्लॉट होंगे। तो जब बाय सिग्नल प्लॉट होगा तो आपको बाय करना है और सेल सिग्नल प्लॉट होगा तो आपको सेल करना है। तो इसको अगर मैं ऐड करता हूँ यहाँ पे तो देखो ये चार्ट पे मेरे ऐड हो गया ऑटोमेटिकली। ऑलराइट, इससे अच्छी चीज़ क्या होगी, बहुत सारे लोगों को फ्री इंडिकेटर्स चाहिए होते हैं बाय और सेल करने के लिए, तो ये एब्सोल्युटली free indicator आपको बाय करने को भी बताएगा और आपको सेल करने को भी कब करना है बताएगा। तो इसे अगर आपको एक्यूरेटली यूज़ करना है तो, तो आप इसे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे यूज़ कर सकते हो, और, और अगर आपको और एक्यूरेसी चाहिए तो आप वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी इसे प्लॉट कर सकते हो। छोटे टाइम फ्रेम पे इसे अवॉइड करो, मिनिमम फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम होना चाहिए। तो आप देखोगे जब जब यहाँ पे देखो बाय का सिग्नल प्लॉट हो रहा है तब आप यहाँ पे बाय एक पोजीशन क्रिएट कर सकते हो, और आपका स्टॉप लॉस जो होना चाहिए, जब आप बाय करते हो तो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, जब आपने यहाँ पे बाय किया है तो स्विंग लो के नीचे। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे देखो आपका यहाँ पे आपने बाय पोजीशन क्रिएट की है, तो एक स्विंग लो जो बन रहा है, ये स्विंग लो क्रिएट हो रहा है, तो आप यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। तो यहाँ पे अगर आपने बाय का सिग्नल जनरेट होता है तो आप अपना स्विंग लो चार्ट पे चेक करो और उसके नीचे स्टॉप लॉस रखो, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो सेल सिग्नल क्रिएट हो रहा है, तो आप यहाँ पे सेल सिग्नल हो रहा है क्रिएट, तो देखो यहाँ पे मार्केट ने स्विंग लो बनाया है, तो इसके ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस लेवल रख सकते हो। ऑलराइट, उसके अलावा देखो बाय सिग्नल एक यहाँ पे जनरेट हुआ सुबह को, तो बाय आप यहाँ कर सकते हो, और उसके बाद देखो बाय सिग्नल के बाद यहाँ पे सेल सिग्नल जनरेट हो गया, ठीक है। तो आपने अगर बाय सिग्नल पे आपने बाय पोजीशन क्रिएट की है तो आप अपना स्टॉप लॉस उस स्विंग लो के नीचे रख सकते हो, ठीक है। और आप अपने ट्रेड पे वन इस टू वन आपने जितना स्टॉप लॉस रखा है, आपने दस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा है, तो आपका दस पॉइंट अगर टारगेट हिट हो रहा है तो आप अपने प्रॉफिट्स बुक कर लो।
और अगर एट द सेम टाइम एक सेल सिग्नल आ जा रहा है तो अपनी पोजीशन एग्जिट कर लो, ठीक है। तो जब भी मार्केट में बाय और आप पोजीशन बना रहे हो, बाय का सिग्नल अगर यहाँ पे indicator दिखा रहा है तो आप बाय पोजीशन बनाओ, स्टॉप लॉस रखो स्विंग लो के नीचे, और सेल सिग्नल आए या मार्केट आपका one is to one profit level आपका रिस्क रिवॉर्ड अचीव हो जाए तो अपने पोजीशन काट लो, और अगर यहाँ पे सेल सिग्नल प्लॉट हो जाए तो अपनी पोजीशन को कवर अप कर लो, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पे एक बाय पोजीशन यहाँ पे क्रिएट हुई, तो उसके बाद यहाँ पे फिर से एक सेल पोजीशन क्रिएट हो गई। तो आपने अगर यहाँ बाय पोजीशन बनाई है, सेल पोजीशन यहाँ पे सेल एक सिग्नल आ गया तो आपने पोजीशन को एग्जिट कर लो। बहुत एक्यूरेट चार्ट है, आप अपना scalping में यूज़ कर सकते हो, आप ऑप्शन सेल कर सकते हो और ऑप्शन बाय के टाइम पे भी अपनी पोजीशन क्रिएट कर सकते हो। ऑलराइट, आपको बाय सिग्नल यहाँ पे जनरेट होता है तो आप अपने ऑप्शन कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हो, ठीक है। और एट द सेम टाइम यहाँ पे सेल अगर आता है तो आप अपने पुट ऑप्शन यहाँ पे बाय कर सकते हो, और स्टॉप लॉस आपका यहाँ स्विंग लो के नीचे होना चाहिए आप जब भी बाय कर रहे हो, ठीक है। ये एक बहुत ही इफेक्टिव स्ट्रैटेजी है और आप देखोगे एक लंबे लंबे बड़े मूव्स को कैच करने के लिए यहाँ पे देखो, एक यहाँ पे देखो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे पंद्रह मिनट के चार्ट पे आपको एक सेल सिग्नल यहाँ पे देखने को मिला। तो सेल सिग्नल आप देखोगे यहाँ पे bank nifty में सेल सिग्नल जनरेट किया, तो आपने यहाँ पे अगर सेल पोजीशन बनाई हो तो यहाँ पे अगर आप अपना स्टॉप लॉस रखते हो, स्टॉप लॉस तो देखो उसके बाद यहाँ पे फिर जाके यहाँ पे बाय सिग्नल किया हुआ है, तो अराउंड आपको 300 से 400 पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे मिल गया, ठीक है। तो बड़े बड़े मूव्स कैप्चर करने के लिए आप ये इंडिकेटर्स यूज़ कर सकते हो। इसकी इफेक्टिवनेस आप खुद देख सकते हो। जब यहाँ पे बाय सिग्नल आया तो आपने यहाँ बाय पोजीशन क्रिएट कर ली, फिर आपको प्रॉफिट मिला। मार्केट ने यहाँ पे सेल पोजीशन क्रिएट की तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिला। यहाँ पे देखो बाय आया, बाय के बाद फिर से यहाँ सेल आ गया तो उस समय अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर लो। तो यहाँ पे देखो सेल आपने पोजीशन क्रिएट की है, उसके बाद यहाँ पे इसने बाय पोजीशन वापस आया। तो इस इतना पॉइंट का मूवमेंट आपको फटाफट फटाफट ये indicator दे सकता है। तो इस indicator को यूज़ करके आप सक्सेसफुली ऑप्शन scalping कर सकते हो, इसे इंट्राडे में यूज़ कर सकते हो। बहुत ही इफेक्टिव टूल है, free indicator है, कोई पैसे आपको देने की जरूरत नहीं इस indicator को। और तो ये indicator हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है आपको अच्छे मूव्स देने के लिए bank nifty में। तो अगर आप ऑप्शन scalping करते हैं, आपको इंट्राडे में ट्रेडिंग लेनी है, तो आप ये indicator यूज़ करके कब एक सेल पोजीशन बनानी है, कब एक बाय पोजीशन बनानी है, आप इसे डेफिनेटली पूरे कॉन्फिडेंस के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो that's it for today guys. अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो Subscribe करो और इस वीडियो को लाइक करो अगर ये वीडियो से आपको बेनिफिट मिलता है तो। I am signing off, thank you very much and take care.